Hello everyone, welcome to our channel Topper's Target. So आज की इस वीडियो में हम बायो का नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे, that is vitamin. So let's start.
Our first topic is vitamin. Vitamin are basically organic compound that peoples need in a small quantity. कि vitamins क्या होते हैं, हमारे ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड जो हमें कम क्वांटिटीज़ में रिक्वायरमेंट होती है। जो मोस्ट ऑफ द vitamins है वो हमें फूड से मिलते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी vitamins को ज़्यादा अमाउंट में प्रोड्यूस नहीं करती है। सो हमारी बॉडी vitamins को बहुत कम अमाउंट में प्रोड्यूस करती है। और हर एक ऑर्गेनिक हर एक ऑर्गेनिज्म की vitamins की रिक्वायरमेंट अलग अलग होती है कि ह्यूमन को vitamin c चाहिए तो वो कहाँ से मिलेगा, उससे उसकी डाइट से मिलेगा। अगर एग्जाम्पल की बात करें vitamin d, vitamin d का जो मेन सोर्स है वो क्या है, हमारा सनलाइट है, because क्योंकि हमें फूड से एनफ क्वांटिटीज़ में vitamin d नहीं मिलता। So different vitamin play different role in the body, और हर एक पर्सन की अलग अलग अमाउंट में vitamins की रिक्वायरमेंट होती है हेल्दी रहने के लिए। So vitamin are an essential chemical in the body that control metabolism. कि vitamin क्या है, एक तरह का असेंशियल केमिकल है हमारी बॉडी के लिए जो हमारे मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करके रखता है। और ये बॉडी के लिए असेंशियल है क्योंकि ये हमारी ग्रोथ में और डेवलपमेंट में क्या करता है, हेल्प करता है। In 1912 the first vitamin word was proposed by the scientist Funk. 1912 में जो पहले vitamin को जो टर्म थी हमारे vitamin, वो किस साइंटिस्ट ने दी थी, ये दी थी हमारी फंक ने। So next is classification of vitamins. So scientist थे एक हमारे विटामिनो अकलम in 1915 found that some of these vitamins are water soluble and some are fat soluble. तो इन्होंने साइंटिस्ट ने ये कहा था विटामिनो अकलम ने नाइनटीन फिफ्टीन, 1915 में कि कुछ vitamins हमारे वाटर सॉल्यूबल होते हैं, कुछ हमारे फैट सॉल्यूबल होते हैं। तो उन्होंने vitamins को क्लासीफाइड किया था उनके कैटेगरीज के बेसिस पे। तो first one is water soluble vitamin and second is fat soluble vitamin. So water soluble vitamin is vitamin B and vitamin C. So water soluble vitamin कौन कौन से होते हैं हमारे, vitamin B and vitamin C. और फैट सॉल्यूबल vitamin हमारे होते हैं A D E K, vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. और आप इसे शॉर्ट फॉर्म में ऐसे भी याद कर सकते हैं कि कीड़ा, की ई डी ए, तो ऐसे आपको याद रहेगा vitamin K, vitamin E, vitamin D and vitamin A. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे fat soluble vitamin. So as we all know, fat soluble vitamin में हमारा आता है first one is vitamin A. Vitamin A के अगर केमिकल नेम की बात करूं तो that is retinol. Retinol means आप ऐसे याद रखना कि रेटिनॉल केमिकल नेम होता है vitamin A का, तो ये हमारे रेटिना से रिलेटेड होता है। vitamin A हमारे लिए एक असेंशियल न्यूट्रिएंट है क्योंकि ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। ये हमारे विज़न में, प्रॉपर विज़न में हमारे सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होता है vitamin A. और vitamin का जो मेन फंक्शन होता है वो यही होता है कि ये हमारी आई हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, असेंशियल एलिमेंट, असेंशियल न्यूट्रिएंट है। और ये क्या करता है, कुछ सर्टेन पिगमेंट्स का प्रोडक्शन करता है जो हमारे रेटिना के फंक्शंस के लिए बहुत ज़रूरी होती है। और जो मेन फंक्शन है, जो मेजर जो सोर्स है vitamin A का, वो होता है हमारा फिश, एग, Liver, fortified margarine, beets, greens, milk, milk product like cheese, butter, green leafy vegetables, मतलब एट्सेट्रा। ये सब हमारे क्या हैं, vitamin A के सोर्सेज हैं कि हमें vitamin A सबसे ज़्यादा कहाँ से मिलता है। अगर मैं बात करूँ कि गुड सोर्स, तो गुड सोर्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा लीवर, नेक्स्ट आता है cod liver oil, carrot, back, broccoli, sweet potato, सबसे ज़्यादा जो मेन सोर्स होते हैं vitamin A के वो ये होते हैं। अब देखते हैं vitamin A की डेफिशिएंसी से हमें क्या-क्या हो सकता है। सो हमारी जो आइज़ है वो ड्राई रहने लगती है, डिमिनाइज्ड विज़न और नाइट ब्लाइंडनेस, कि हमारा जो विज़न है वो कम हो जाता है और हमें क्या हो जाता है, नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है, स्टंटेड और डिले ग्रोथ, और हमारी ग्रोथ भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो आप इसके केमिकल नेम से भी याद कर सकते हो कि रेटिनोल, यानी कि वो हमारे किससे रिलेटेड है, रेटिना से, और रेटिना से रिलेटेड है तो हमें कौन सी vitamin A की डेफिशिएंसी से कौन सी डिसीज हो सकती है, that is night blindness. So next is vitamin D. So vitamin D का जो मेजर जो सोर्स होता है या फिर कह सकते हैं कि मेन सोर्स होता है वो हमारा सनलाइट होता है, क्योंकि फूड से हमें ज़्यादा अमाउंट में vitamin d नहीं मिल पाता जितना ज़्यादा हमें सनलाइट से मिलता है, because sunlight is the main source of vitamin D. So एक vitamin d एक ऐसा न्यूट्रिएंट होता है जो हमारी बॉडी को कम अमाउंट में रिक्वायरमेंट होता है फंक्शंस को करने के लिए या हेल्दी रहने के लिए। vitamin d हमारी बॉडी में help the body use calcium और फॉस्फोरस को यूज़ करता है ताकि हमारे जो बोन्स हैं और टीथ हैं वो क्या हो सकें, स्ट्रॉन्ग हो सकें। vitamin d हमारा फैट सॉल्यूबल होता है ताकि वो क्या करता है, फैट्स और ऑयल्स को डिजोल्व कर लेता है and is found in fatty fish, egg yolk and dairy products में हमें सबसे ज़्यादा vitamin d मिलता है। बट मेन सोर्स जनरली जो एक्सपो होती है हमारी सनलाइट एक असेंशियल न्यूट्रिएंट है जो हमारे स्ट्रॉन्ग बोन्स और टीथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। vitamin d हमें जो मेजर अदर सोर्स की बात करें तो red meat, egg yolk and fatty fish, ये सब भी क्या है हमारे मेजर सोर्स है जहाँ से हमें vitamin d मिलता है। vitamin d जनरली हमें दो फॉर्म में मिलता है, अलग-अलग टू डिफरेंट फॉर्म्स में मिलता है। First one is vitamin D two and second is vitamin D three. अब vitamin d की डेफिशिएंसी से हमें क्या-क्या होता है, तो फर्स्ट इज़ हेयर लॉस, ठीक है। नेक्स्ट इज़ ऑस्टियोपोरोसिस, क्योंकि हमारी जो, अ, वो होती हैं बोन्स जो होती हैं वो बहुत वीक होती हैं तो जल्दी फ्रैक्चर होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। Back pain, even bone pain, rickets, vitamin D की कमी से हमें रिकेट्स हो सकता है, हमारी मसल्स में काफ़ी वीकनेस आ जाती है, इवन मूड चेंज और मूड स्विंग्स भी हमें vitamin d की कमी से होते हैं। सो जनरली जो पूछा जाता है कि vitamin d की कमी से हमें कौन सी डिसीज़ हो सकती, मतलब, अ, डेफिशिएंसी से क्या हो सकता है, तो मेनली आपका ऑस्टियोपोरोसिस और रिकेट्स, ये हमारा दो बहुत। So next is benefits of vitamin D. So vitamin D के हमारे ह्यूमन बॉडी में बहुत सारे रोल हैं। ये हमारे इम्यून सिस्टम को भी सपोर्ट करता है, इवन हमारे ब्रेन को भी सपोर्ट करता है और हमारे नर्वस सिस्टम को हेल्दी रहने में भी vitamin d काफ़ी हेल्प करता है। हमारी हेल्दी बोन्स और टीथ को प्रमोट करता है, इवन इंसुलिन के रे-, लेवल को भी रेगुलेट करता है और स-, अ, सपोर्ट करता है डायबिटीज़ को मैनेज करने में। सो, जो बेसिक रोल हो गया इसका मेन कि ये हमारे लिए ह्यूमन बॉडी के लिए एक असेंशियली रोल प्ले करता है कि इम्यून सिस्टम को सपोर्ट कर रहा है, इवन ब्रेन और नर्वस सिस्टम को भी क्या करता है, हेल्दी करता है। तो ये सब क्या है, हमारे विटामिन डी के बेनिफिट्स हैं कि वो हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, क्यों नेसेसरी है हमारे लिए vitamin D. Next is vitamin E. Vitamin E क्या होता है? Vitamin E is also fat soluble vitamin, क्योंकि अभी हम सब किसके बारे में पढ़ रहे हैं, फैट सॉल्यूबल विटामिन के। और जो विटामिन ई है वो जनरली हमारा वेजिटेबल ऑयल्स में, नट्स में, सीड्स में या ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में हमारा सबसे ज़्यादा विटामिन ई पाया जाता है। और ये क्या करता है, it reduce the risk of heart diseases. Heart diseases के रिस्क को भी हमारा कौन रिड्यूस करता है, विटामिन ई। और ये हमारे लिए एक असेंशियल न्यूट्रिएंट है vitamin E. So next is vitamin K. Vitamin K is also a fat soluble vitamin और which play a vital role in a blood clotting. और मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है ये इसका कि ब्लड क्लोटिंग में कौन सा विटामिन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो वो होता है हमारा विटामिन के। और जनरली एग्जाम में पूछा जाता है विटामिन डी, विटामिन के और विटामिन ए का केमिकल नेम पूछ लिया जाता है रेटिनॉल। और कौन सी हमें विटामिन ए की कमी से कौन सी वो हो सकती है, तो that is night blindness. Same vitamin D से भी आपको सेम पूछ लिया जाता है जिसमें ऑस्टियोपोरोसिस या फिर रिकेट्स। और vitamin K, vitamin K it's also a fat soluble vitamin और ये भी क्या करता है, एक ब्लड क्लोटिंग में वाइटल रोल प्ले करता है। हमारे बहुत सारे फॉर्म्स होते हैं विटामिन के के। हमारा कुछ विटामिन के क्या होता है, प्लांट्स में सिंथेसाइज होता है, तो कुछ एनिमल्स में भी होता है including humans. And large range of type synthesize by bacteria. सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, जो लार्ज अमाउंट में जो विटामिन के वो होता है बैक्टीरिया में, even small intestine of humans. Sources क्या है, green leafy vegetables like collard greens, kale and spinach, kale and spinach. So सबसे ज़्यादा जो मेन सोर्स है वो है हमारा green leafy vegetables. Even vitamin K की डेफिशिएंसी से can contribute a significant bleeding. क्या होता है कमी से कि हमें ब्लीडिंग होने लगती है, पुअर बोन डेवलपमेंट की हमारी बोन अच्छे से डेवलप नहीं हो पाती, ऑस्टियोपोरोसिस, हमारी जो हड्डियाँ होती हैं वो वीक हो जाती हैं, और इवन हमें कार्डियोवास्कुलर डिसीज़ का रिस्क भी क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। अभी तक हमने देखा था फैट सॉल्यूबल विटामिन, अब हम देखेंगे water soluble vitamin. So fat soluble vitamin में हमने देखा था vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. जिसे मैंने कहा था कि आप कैसे याद कर सकते हो, कीड़ा, vitamin K, vitamin E, vitamin D and vitamin A. So next is water soluble vitamin. Water soluble vitamin में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे vitamin C. Vitamin C is also known as ascorbic acid and ascorbate. जो उसका केमिकल नेम होता है विटामिन सी का, दैट इज एस्कॉर्बिक एसिड। और इसे हम कह सकते हैं कि vitamin C is also known as water soluble vitamins. और ये हमारे फूड्स, अलग-अलग फूड्स में क्या होता है, विटामिन सी पाया जाता है। सो विटामिन सी क्या है, और कह सकते हैं कि ascorbic acid, chemical name of vitamin C जो होता है that is ascorbic acid. Formula of vitamin C, C six H eight O six. This is the formula of vitamin 6 की carbon 6, hydrogen 8 and oxygen 6। जो मेन सोर्स होता है इसका citrus fruits, strawberries, broccoli, kiwi fruit, Brussels sprouts and other food contain its. So leafy greeny, leafy greens, potato, tomato, इन सब में क्या होता है हमारा एस्कॉर्बिक एसिड होता है और ये हमारा कॉमन कोल्ड को भी ट्रीट, मतलब जो हमारे it is commonly use to treat and avoid common cold. Example हम कोरोना का ही ले लेते हैं। कोरोना टाइम्स में हमें क्या कहा था कि सबसे ज़्यादा विटामिन सी खाओ, बिकॉज ये क्या करता है कॉमन कोल्ड्स को अवॉइड करता है और यूजुअली उसे बहुत ज़्यादा क्योर करने में भी हेल्प करता है vitamin C. It is use to shield the skin from the sun and pollutant. और जनरली एक तरह का क्या करता है, शील्ड का काम करता है, ये हमारे, हमारी स्किन को पॉल्यूटेंट और सन से भी बचाता है। Scurvy is a disease caused by a lack of vitamin C. This is the most important question in this कि जो विटामिन सी की कमी से हमें कौन सी डिसीज़ होती है, वो होती है हमें scurvy. Scurvy is a disease caused by the lack of vitamin C. और जनरली ये ctet के एग्जाम में पूछा भी गया था कि हमें विटामिन सी की कमी से कौन सी डिसीज़ हो सकती हैं। ये क्या होता है, विटामिन, फैट्स, प्रोटीन्स, इनसे आपके बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं जनरली और जो पूछे भी जाते हैं, और सबसे ज़्यादा स्पेशली विटामिन से।
Next is vitamin B complex. Vitamin B complex हमारे क्या होते हैं, वाटर सॉल्यूबल विटामिन होते हैं जो एक क्रूशियल रोल प्ले करते हैं एनर्जी को प्रोड्यूस करने में। क्या होता है, हमारी बॉडी को एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है प्रॉपर फंक्शनिंग करने के लिए। सो वो एनर्जी हमें कहाँ से मिलती है, वो विटामिन बी से मिलती है कि वो एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एनर्जी को प्रोड्यूस करने में। हमारे 8 डिफरेंट बी विटामिन्स होते हैं जो मेटाबॉलिज्म में हेल्प करते हैं और एज वेल एज मॉलिक्यूल्स को बनाने में भी हेल्प करते हैं, जो हमारी सेल्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और वो 8 vitamins are collectively known as vitamin B complex, और उन 8 विटामिन्स को हम कहते हैं vitamin B complexes.
Vitamin B five, इन सब का जो केमिकल नेम है वो बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप सब केमिकल नेम तो सारे विटामिन का याद कर ही लेना। Chemical name of vitamin B five, vitamin B five is pantothenic acid. ये कहाँ पाया जाता है? मोस्टली प्लांट और एनिमल प्रोडक्ट में पाया जाता है। और सच है जैसे एग यॉक हो गया, सोयाबीन हो गया, या कैशियो नट्स हो गए, पीनट्स हो गए, brown rice, broccoli, soya, soya milk, तो इन सब में हमारा विटामिन बी फाइव पाया जाता है। और ये क्या करता है, it help produce cellular energy, cellular energy को प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है। Vitamin B six, vitamin B six का केमिकल नेम होता है पायरिडॉक्सिन। ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। ये रेड ब्लड सेल्स को फंक्शंस करने में सबसे बड़ा रोल जो प्ले करता है वो करता है विटामिन बी सिक्स और हमारे नर्वस सिस्टम, ताकि हमारा नर्वस सिस्टम अच्छे से फंक्शन कर सके। और ये क्या करता है, maintain the level of glycogen and amino acid in the body, और हमारी बॉडी में ग्लाइकोजन और अमीनो एसिड के लेवल को मेंटेन करता है। अगर मैं सोर्स की बात करूँ विटामिन बी सिक्स की, तो ये होता है हमारे सीसम सीड्स, चिकन और बीन्स, ये सब क्या है हमारे विटामिन बी सिक्स के सोर्स।
Vitamin B seven. Vitamin B seven का केमिकल नेम बायोटिन। ये क्या करता है? Metabolism of fat, protein, carbohydrate, इन सबको रेगुलेट करने में हेल्प करता है। और it also help in the growth of hair, nails and skin. जो हमारे जो हेयर ग्रोथ होती है, नेल्स, स्किन, इन सब में जो इंपॉर्टेंट रोल होता है वो विटामिन बी बी सेवन का होता है। और ये पाया कहाँ जाता है? ऑरेंजेस एंड सोयाबीन्स में। केमिकल नेम ही पूछ लेंगे, जनरली जो केमिकल नेम होता है विटामिन बी सेवन का that is biotin. Vitamin B nine, vitamin B nine का केमिकल नेम होता है फॉलिक एसिड। कहाँ पाया जाता है? Food such as cereals, bread are ये क्या होते हैं हमारे विटामिन बी नाइन, ये रिच सोर्स होते हैं विटामिन बी नाइन के। और डिसीजेज कोज्ड एनीमिया, कि हमें विटामिन बी नाइन की कमी से कौन सी डिसीज होती है? अनीमिया। और this is the most important question, ये पूछा जाता है आपसे कि विटामिन बी नाइन की कमी से हमें कौन सी डिसीज होती है, तो वो होती है हमें anaemia. Next is vitamin B twelve. Vitamin B twelve का केमिकल नेम कोबलामिन। कोबलामाइन क्या होता है? ये भी एक असेंशियल होता है और सबसे ज़्यादा जो मेन रोल होता है क्या करता है? आरबीसी का प्रोडक्शन करता है और हमारा नर्वस सिस्टम प्रॉपर फंक्शन कर सके ये उसमें भी हेल्प करता है। It also help produce cellular energy, cellular energy को प्रोड्यूस करने में भी हेल्प करता है। और जो मेन सोर्स है विटामिन बी ट्वेल्व का, that is eggs, beef, milk and chicken, ये क्या कंटेन करते हैं हमें? कोबलामाइन। और ये vitamin D B twelve is the most important, ये भी कि इसका केमिकल नेम पूछा जाता है और जनरली क्या इसका प्रोडक्शन करता है ये आरबीसी का। विटामिन बी ट्वेल्व किसका प्रोडक्शन करता है? RB.
So thank you for watching this video. For further video के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल Topper's Target से। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है रिगार्डिंग टॉपिक तो आप हम कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। Thank you.